बॉय नामक यह एक अमरीकी फ़िल्म है। मुझे पूरा यकीन है यह फ़िल्म आपको बहुत अच्छी लगेगी और आप पसंद करोगे। जिमी नाम का एक लड़का जन्म से प्रतिरक्षा की बीमारी से पीड़ित होता है, इसलिए उसे आइसोलेशन में रखना होता है। वह किसी भी चीज़ को बिना कीटाणु रहित किए छू नहीं सकता, इसलिए उसे जीवन भर जीवित रहने के लिए एक बुलबुले जैसे प्लास्टिक के बैग में रखना होगा। उसकी माँ श्रीमती लिविंगस्टन इस चीज़ को लेकर काफ़ी जागरूक है। वह चार साल का हो गया तो मिस्टर लिविंगस्टन उसके कमरे में एक बड़ा बुलबुला ले आए, इसलिए वह उसके अंदर चल सकता है और इन्फेक्शन से बच सकता है। बबल के ऊपरे भरे हुए हाथों की जोड़ी से वह उनको महसूस करता, कर सकता है। उसके सभी खिलौनों को कीटाणु रहित किया जाता है। जिम्मी उस कमरे में रहता है। श्रीमती लिविंगस्टन बबल बॉय को किन्हीं और बातों का ख्याल नहीं आने देती है। उसे केवल एक टीवी चैनल और अखबार पढ़ने की अनुमति है, क्योंकि लिविंगस्टन कहती है उसे किसी और चीज़ का ख्याल नहीं आना चाहिए। बाल काटने और अन्य चीज़ों के लिए वह बाहरी रूप से उसका प्रयोग करती है और अपने विचारों से प्रभावित करती है। सारा शहर उसको बबल बॉय के नाम से जानता है। पड़ोसी के कुछ बच्चे प्लास्टिक के बैग में और रैप में लपेटकर बबल बॉय को चिढ़ाते हैं और उसकी माँ छिड़काव स्प्रे करके उसे हटाती है। भोजन को कीटाणु रहित करने के लिए वहाँ पर एक प्रतिरक्षा रखी गई है जो उसको भोजन प्रोवाइड कराती है। जिमी अब 16 वर्ष का हो गया है, वह अन्य बच्चों की तरह बड़ा हुआ है। अब वह गिटार बजाता है। एक दिन वह खिड़की से देख रहा होता है तो उसे क्लो नाम की एक लड़की दिखाई देती है जिसे वह पसंद करने लगता है और उसके बारे में प्यार और लड़कियों के बारे में वह ज़्यादा नहीं जानता है। उसकी माँ इस बात से नाराज़ होती है और उसे कहानी सुनाती है और उसे डराती है। इसके बाद वह क्लो को फिर एक दिन खिड़की में से देखता है और वह जानता है कि उसके साथ कुछ हो रहा है, लेकिन वह नहीं जानता कि क्या। एक सुबह इरेक्शन से वह उठता है, अवधारणा से अनजान वह खुद को बल्ले से मारता है और रोता है। श्रीमती लिविंगस्टन अंदर आती है। जब वह शांत नहीं होता है तब तक उसे निष्ठा और प्रतिज्ञा दोहराती है। शहर में एक ग्रुप है जो जो जिम्मी को बबल बॉय के नाम से चिढ़ाता है। क्लो एक दिन लिविंगस्टन के दरवाजे पर दस्तक देती है और मिस्टर लिविंगस्टन उसको अंदर आने देते हैं। क्लो चारों तरफ़ प्लास्टिक ट्यूबों को देखकर आकर्षित होती है। वह ट्यूब का अनुकरण करती है, जिम्मी के कमरे में पहुँचती है और हैरान होती है। माँ ही एक मात्र महिला है जिससे उसने बात की है, अन्य लड़कियों को वह नहीं जानता। इसके बीच उनमें दोस्ती होती है और जिम्मी की माँ स्प्रे से उसका बबल साफ करती हुई दिखाती है। क्लो साथ समय बिताने के बाद गेंद के अंदर एक गिनी पिग देती है जो काफ़ी अच्छा होता है। एक रात जिम्मी के जन्मदिन पर बच्चों को हैलोवीन के लिए अपने कमरे के अंदर भी लाती है। एक दिन नशे में धुत क्लो खिड़कियों में से जिम्मी के कमरे में घुस जाती है और बबल के अंदर आने की कोशिश करती है और कहती है कि वह अब जिम्मी के बगैर जिंदा नहीं रह सकती। क्लो के प्रेमी मार्क को दिखाया जाता है जिससे क्लो की शादी होने वाली है। जिम्मी का दिल टूट जाता है। मार्क जिम्मी को एक सिगरेट पेश करता है, लेकिन वह नहीं जानता यह क्या है। एक रात जिम्मी मार्क क्लो को अपनी खिड़कियों से आपत्तिजनक अवस्था में देख लेता है। अगले ही दिन क्लो जिम्मी के कमरे में आती है, उसे अपनी सगाई की अंगूठी दिखाती है और वह काफ़ी खुश होती है। मार्क ने उससे शादी करने का प्रस्ताव दिया था। उनकी शादी इस सप्ताह के अंत में नियाग्रा फॉल्स में है और वह बहुत ही सुंदर लग रही थी और वह जिम्मी को सूचित करने आई है। जिम्मी निराश होता है, लेकिन वह अपने चेहरे पर भाव नहीं दिखाता। वह उपहार लाई है जिसे वह उसकी परिशोधन ट्यूब के अंदर रख देती है। वह जिम्मी उसे गिन्नी पिग वापस दे देता है और उसे जाने के लिए कहता है। उसकी आंखों में आंसू निकल आते हैं जब वह देखता है उसमें आई लव यू लिखा हुआ है। वह उसका नाम चिल्लाता है और शादी को रोकने के लिए नियाग्रा फॉल्स जाने का फैसला करता है। पोर्टेबल बबल शीट बनाने के लिए वह कड़ी मेहनत करता है और अंत में घर से चुपके से निकल जाता है। वह बस स्टैंड पर पहुंचता है, वहां पर टिकट मांगता है, लेकिन वह पैसा लाना भूल गया है। इसके बाद वह बस के सामने आ जाता है और बस से टकरा जाता है। तभी बस वापस पीछे होती है और उसमें से यात्री निकलते हैं जो उसको ले जाने का प्रस्ताव रखते हैं, जिसे वह स्वीकार करता है। लेकिन उसे पता चलता है कि लोग धार्मिक पंथ का हिस्सा है। गुस्से से वे लोग उसे बस से बाहर फेंक देते हैं, लेकिन धार्मिक पंथ का नेता नेता बाद में यह याद आता है कि इस गोल बबल में जो लोग हैं वही उसका उदारदाता भगवान है और वही उसका तारणहार है, इसलिए वे उसको ढूंढने का फैसला करते हैं। इस बीच जिम्मी स्लीम नाम के एक बाइकर से मिलता है और शादी करने के बारे में बताता है और स्लीम से प्रभावित होता है। बदले में उसे अपनी पुरानी प्रेमिका की कहानी सुनाता है और वे दोनों सवारी के लिए पेशकश करते हैं और दोनों नियाग्रा के लिए रवाना हो जाते हैं। इधर श्रीमती लिविंगस्टन देखती है कि जिम्मी लापता हो गया है। श्रीमती लिविंगस्टन के पति और खुद जिम्मी की तलाश में निकल जाते हैं। गायब होने के 24 घंटे बाद स्लीम और जिम्मी वेगास पहुंचते हैं, आराम करते हैं। वे कसिनो में खूब मस्ती करते हैं, लेकिन जिम्मी के पास शादी के दो दिन ही बचे हैं। वह स्लिम के क्लब को छोड़ देता है और एक स्कूटर चुरा चुराता है और रवाना हो जाता है और उसके माता पिता की कार के पास आता है, लेकिन शुक्र है उसका बुलबुला उसकी माता पिता की कार से टकराने के बाद एक ट्रेन में चला जाता है। वह अपनी मां से बच निकलता है, लेकिन एक सनकी शो में फंस जाता है। उसे अपने बास डॉक्टर फिक्र के बारे में बताते हैं जो उसका शोषण करता है और जब वह बबल के मारता है तो वह बबल से उसको जोरदार धक्का देता है, जिससे कि वह बेहोश हो जाता है और उन शैतानों के चुंगल से अन्य को भी आज़ाद करा देता है। इसलिए वह सवारी की तलाश में अब दूसरी जगह जाता है और एक रेस्तरां में एक पुष्पोप नाम के आदमी को पुलिस वाले पूछताछ कर रहे थे। वहाँ पर जाकर वह कहता है कि उसके पास प्रतिरक्षा के लिए और कुछ नहीं है। उसे छूत की बीमारी समझकर पुलिस वाले भाग जाते हैं और रेस्टोरेंट में आग लग जाती है। इसके बाद पुष्पोप उसको साथ ले जाता है। श्रीमती लिविंगस्टन डॉक्टर फिक्र के पास पहुंचती है तो वह बताता है कि वह नियाग्रा फॉल्स जा रहा है। गुस्से से लिविंगस्टन क्लो को फ़ोन करती है और कहती है कि तुमने उसे रोका नहीं। इधर उसकी गाड़ी को लोग चुरा ले जाते हैं और पुष्पक एक गाय को मरा हुआ देखता है तो वहाँ पर रुक जाता है और वो कहता है कि मुझसे पाप हो गया। तो जिम्मी कहता है कि यह तुम्हारा धर्म झूठा है। इससे थोड़ा पुष्पक नाराज़ हो जाता है। इसके बाद जिम्मी पिप्पी नाम के एक बूढ़े आदमी से सवारी मांगता है और जल्दी उसको पता लगता है कि वह तो बेजान पड़ा है और वह आदमी जो कार चला रहा है वह अनकॉन्शियस है। कार एक बिलबोर्ड से टकराती है। जिम्मी एक किराने की दुकान में घुस जाता है और इसके बाद मार्क एक फ़ोन पे बताया जाता है जो जो कि क्लो से शादी के बारे में बात कर रहा होता है। वह अब जिम्मी निराश है, इसलिए वह अपनी माँ को बुलाता है और उसे ले जाने के लिए कहता है। उसके माता पिता दोनों उसके पास गए और उसे कार के अंदर ले गए। जब मिस्टर लिविंगस्टन जिम्मी से पूछते हैं कि पहली बार उसे बाहर कैसे लगा, तो पिता पुत्र में काफ़ी अच्छी बात होती है और उसके बाद वह चुपके से वहाँ से भाग जाता है। लिविंगस्टन देखती है और अपनी कार से उनका पीछा करती है। उसी समय पंथ समूह के लोग भी आ जाते हैं, वे भी उसका पीछा करते हैं। इधर स्लिम भी आ जाता है जो भी उसको पकड़ने की कोशिश करता है। स्लिम की गाड़ी के आगे उसकी माँ आ जाती है। फिर एक पुराने पायलट के साथ जिम्मी नियाग्रा फॉल्स के लिए रवाना हो जाता है, लेकिन थोड़ी देर में इस विमान का एक्सीडेंट हो जाता है और विमान विमान समुद्र में गिर जाता है, लेकिन जिम्मी बच जाता है और समुद्र के रास्ते वह चर्च में पहुंच जाता है और अपने जीवन को खतरे में डालता है और क्लो को चूमने के लिए वह बुलबुले को खोल देता है। हालांकि जैसे ही वह बुलबुले को खोलता है उसके बाद वह बेहोश हो जाता है। उसके बाद क्लो उसको देखती है, उसके माता-पिता भी जिम्मी के आ जाते हैं और उसकी माँ कहती है कि जिम्मी को कुछ नहीं हुआ, उसे कोई बीमारी नहीं है, वो तो उसको उसने बुराइयों से बचाने के लिए उससे झूठ बोला था। इसके बाद जिम्मी खड़ा हो जाता है और जिम्मी क्लो की ओर देखता है और अपनी माँ को माफ़ कर देता है और दोनों गले मिल जाते हैं। इसके बाद क्लो और जिम्मी भी गले मिल जाते हैं और दोनों की कुछ दिनों बाद शादी हो जाती है। इस प्रकार से इस फिल्म की हैप्पी एंडिंग होती है और इसमें एक माँ को अपने बेटे से किस तरह से प्यार किया जाता है।